नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी काप के अपने इस यूटूब चनल अउनली टीचिंग पर दोस्तों आज है 23 अपरेल और आज कैट कोर्ट में हेरिंग थी MCT PRT से रिलेड़ एक केस की हलाकि MCT PRT पे पहले से ही बहुत से केसिस चल रहे हैं नहीं केसिस में से एक केस था मोना दलाल एन अदर्स का जिसकी हेरिंग आज हुई थी कैट कोर्ट में कैट कोर्ट में क्या हुआ यह सारी चीज़ हम डिसकस करने वाले हैं इस वीडियो में और अगर वीडियो पसंदा है तो प्लीज लाइक कर दिजेगा और चैनल पर ने है तो सस्क्राइब भी कर दिजेगा तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इस केस की जो मोना दलाल एन अदर्स का केस है यह इन्होंने साथ मार्च को फाइल किया था कैट कोट में और इसकी पहली हीरिंग जो हुई थी वह हुदी 14 मार्च 2019 को जो केस था यह नॉर्मलाइजेशन और डिपीटिट कोशन से रिलेटिड था जिसमें की कैट कोट ने 14 मार्च को अगली डेट दे दी थी एक अपरेल की जब एक अपरेल को हीरिंग हुई तो इनको अगली डेट मिल गई 23 अपरेल की तो आज है 23 अपरेल और आज भी हीरिंग हुई थी कैट कोट में जिसमें की कैट कोट ने इनको अगली डेट दे दी है 15 जुलाइगी तो यह काफी लंबी डेट मिली है और यह लंबी डेट इस वज़े से मिली है विकॉज जैसे कि आप इसका status है वो मैं आपको दिखाऊंगा साथी साथ अभी इसका जो order है वो अभी website पर available नहीं है जैसे order आता है मैं तुरंट एक video बनाऊंगा और जो भी information होगी वो मैं आपको provide करवाऊंगा तो अब बात यह है कि इस case को लेकर जो selected है उनके मन में कई सवाल उठ रहे होंगे कि क्या joining process इसे effect होगा यह कहीं IR या stay तो नहीं मिल गया तो देखिए इसमें फिलाल कुछ नहीं मिला है ना ही कोई IR है ना ही कोई stay है next sharing date मिल गई है 15 जुलाई की और आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए 15 जुलाई ब joining जिसरी किसे चल रही है वो चलती रहेगी और जो अगली hearing है वो 15 जुलाई को होगी तो अब मैं आपको एक बार वो जो status है case का जो भी status है जो भी detail है मैं आपको भी दिखा देता हूँ तो चली सबसे पहले हम वो एक बार देख लेते हैं case की detail तो दोस्तों आप देख सकते ह है यह वो case है और यहाँ पर पूरी case की detail है सबसे पहले case number oa number 855-2019 यह है case number जो date of filing है यह है 7 March 2019 और आप देख सकते हैं इसमें listing date आज की है 23 April 2019 आज इसकी hearing होनी थी और आज proceeding भी हुए जिसमें की next listing date यहाँ पे दिखा रखी है 15 जुलाई 2019 और यह जो applicant है यह है Mona Dalal and others जो की इसमें restaurant है इसमें डेली subordinate service selection board and others है तो इस तरीके से यह दो parties है जिनके बीच में case चल रहा है और इसकी जो filing date है वो 7 March 2019 है और अगली जो hearing date मिली है वो मिली है 15 जुलाई 2019 की तो आप service selected candidates को इसको लेकर बहुत tension लेने की जो इतनी है जो joining process है जिस तरीके से चल रह family और आपकी जो joining है उस पर इस case का अभी तक कोई effect होने वाला नहीं है बाकी मैं आपको यह कहूंगा कि आप जो अभी case order है इसका वेट करिए जैसे ही website पर upload होती है सारी चीजी clear हो जाएंगी की detail में पता चल जाएगा हमें की court ने क्या directions दिये हैं तो अगर यह वीडियो पस तेकली नमस्कार